Yes, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about the movie Fast and Furious Hobbs and Shaw. देखा जाए तो कंप्लीट Fast & Furious की ये एक तरीके से लास्ट रिलीज मूवी है। आज इसे फाइनली खत्म करके मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी हो रही है एंड I hope कि इसे देखकर आपको भी काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई होगी, क्योंकि अभी तक पूरी यूट्यूब की हिस्ट्री में किसी ने भी इस सीरीज़ को कंप्लीट नहीं बनाया और अगर बनाया भी है तो इनमें काफ़ी सारी शॉर्ट फिल्म्स मिस कर दी होंगी। सो I hope कि अभी तक की जर्नी आप सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी इस Fast & Furious सीरीज़ की। ये जो पार्ट है ये बेसिकली डोमिनिक और उसकी टीम से रिलेटेड नहीं है, बल्कि इसके अंदर कुछ और माफिया और सीएसआई के एजेंट्स शामिल हैं। और आप सभी के लिए एक छोटी सी गुड न्यूज़ है, मैं यहाँ पर वीडियो एडिट करते करते आप सभी के कमेंट्स भी रीड करता रहता हूँ और मुझे जानकर काफ़ी खुशी हुई कि जो लोग मेरे हेटर्स हैं उससे कई ज़्यादा गुना आप लोग हैं जो मुझे प्यार करते हैं, मुझे सपोर्ट करते हैं, मेरे वीडियोज़ को सराहते हैं और मेरे हार्डवर्क को थोड़ा बहुत तो अप्रिशिएट करते हैं। थोड़ा बहुत नहीं, मैं कहूँगा काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि जो मैंने कमेंट्स रीड किए उसे मुझे देखकर और पढ़कर ये लगता है कि हाँ शायद मैंने 10 मिनट की वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड नहीं करवानी चाहिए थी। आप लोगों को 20 एंड 30 मिनट्स की वीडियो है जो पसंद आती हैं, लेकिन वो जो मैं काम आपके लिए कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि कम से कम आप मुझे उस काम के लिए थोड़ा सा अप्रिशिएट तो करो, क्योंकि एक एक्सप्लेनेशन वीडियो बनाने के लिए पहले मूवी को देखो, उसकी एडिटिंग करो, वॉइस ओवर करो, उसके बाद में आप लोगों तक पहुँचाओ। ईच एंड एवरी क्लिप को सेट करके एक मूवी के अंदर कम से कम साढ़े छः सौ से सात सौ क्लिप्स मुझे इधर उधर हटाना पड़ता है, उन्हें ठीक से अरेंज करना पड़ता है, उनकी कलर ग्रेडिंग करनी पड़ती है, उसमें काफ़ी टाइम लगता है। बट कोई ना, काम तो काम है। आप लोगों को एंटरटेन करना ही मेरा सबसे फर्स्ट मोटिव है। आप सभी के लिए एक छोटी सी गुड न्यूज़ और है, मेरी सिस्टर Pratiksha Nagar ने अपना एक और चैनल स्टार्ट कर लिया है जिस पर वो कम्प्लीटली एनिमेटेड से रिलेटेड मूवीज को एक्सप्लेन करती है। अगर आप या आपके परिवार में से किसी को भी एनिमेटेड मूवीज का शौक है तो आप सभी वो सारी एनिमेटेड मूवीज उसके चैनल पर जाकर एंजॉय कर सकते हैं। उसके चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। इसकी शुरुआत होती है बर्लिन में, जहां पर हमें दिखाया जाता है एटियन कॉर्पोरेशन और वहां पर पहुंच जाते हैं कुछ सीएसआई के एजेंट्स। अब यहां पर इनका काम है एटियन कॉर्पोरेशन से एक छोटी सी वायरस की बोतल को लेकर निकल जाना। अब ये जो वायरस है इसका नाम है स्नोफ्लेक और अगर ये हवा में फैल गया तो ये उन सभी कमज़ोर लोगों को मार देगा जिन लोगों के शरीर का पोटेंशियल काफ़ी कम है, यानी कि जो अस्वस्थ रहते हैं, बीमार रहते हैं और उन्हें जीने के लिए हर वक्त दवाइयों की ज़रूरत पड़ती रहती है। वहीं पर सीएसआई से उस वायरस को बचाने के लिए अब एटीएन कॉर्पोरेशन के ही कुछ लोग पहुंच जाते हैं, जिनमें उनको लीड करने वाला एक विलन सामने आता है जिसका नाम है ब्रिंगस्टन। और सीएसआई की तरफ से जो टीम को लीड कर रही थी उसका नाम था हैटी, और वो नहीं चाहती थी कि ब्रिंगस्टन के हाथों वो वायरस लग जाए, इसीलिए वो उसे अपने शरीर में इंजेक्ट कर लेती है और मौका पाकर वहां से भाग जाती है। अब यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है Hobbs & Shaw पर। ल्यूक हॉब्स जो कि अभी लॉस एंजलिस में है, वहीं पर शॉ जो कि अभी लंदन में है। उन दोनों के पास ही कॉल आता है कि सीएसआई की एक एजेंट जो कि गद्दार करार दी गई है उसने एटीओन से एक खास किस्म का वायरस चुराकर सीएसआई के साथ में गद्दारी करी है। इसीलिए ये काम आपको दिया जाता है कि आप जितना जल्द हो सके उतना जल्द हैटी को पकड़कर गवर्नमेंट के हवाले करें। वहीं दूसरी ओर हमें इन दोनों की पर्सनल लाइफ भी दिखाई जाती है, जहां पर ल्यूक होप्स की एक छोटी सी बेटी है जिसका नाम है सैम, जिसे वो हर वक्त खुश रखने की कोशिश करता है। वहीं पर दूसरी ओर अब शॉ के पास में उसकी मॉम जिनका नाम है क्वीनी, वो अभी जेल में है। वो काफ़ी शातिर चोर और काफ़ी बड़ी माफिया है। वो चाहे तो जेल को दो मिनट में उड़ाकर वहां से निकल सकती हैं, बट उसके अभी लास्ट दिन चल रहे हैं, यानी कि कुछ गिनती के दिन चल रहे हैं, इसलिए वो ये दो साल अपने इस जेल में ही काटना चाहती है। और अब वहीं पर दोनों के पास में एक एक करके सीएसआई के एजेंट्स आते हैं। एक तरफ तो शॉ को कन्विंस किया जाता है, वहीं दूसरी ओर हॉब्स को कन्विंस किया जाता है। उन दोनों को ये बताया जाता है कि एक सीएसआई की एजेंट थी जिसका नाम तो हैटी, और उसने स्नोफ्लेक नाम का वायरस अपने शरीर में ले लिया है, और अगर वो वायरस उससे जल्दी नहीं निकाला गया तो वो वायरस पूरे शहर में फैल जाएगा और एक एक करके सभी की जान ले लेगा। तुम्हारे पास में इस काम को करने के लिए सिर्फ चार दिन है। और अब दोनों ही अपनी तहकीकात में लग जाते हैं। सबसे पहले तो शॉ पहुंचता है हैटी के घर पर। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हैटी और कोई नहीं बल्कि डेकर्ड शॉ की सिस्टर है, यानी कि हैटी शॉ। वहीं दूसरी ओर अब हॉब्स को वो हैटी शॉ मिल ही जाती है और वो उससे लड़ झगड़ कर सीधा अपने हेडक्वार्टर्स में ले आता है। वहां पर आने के बाद में जब वो उससे पूछताछ करता है तो पहले तो हैटी कुछ नहीं बताती, लेकिन थोड़ी और फोर्स करने के बाद में हैटी आखिरकार अपना मुंह खोल ही देती है और वो कहती है कि मुझे लगता है कि तुम सीएसआई के नहीं बल्कि तुम डीएसएस के जवान हो, क्योंकि तुम्हारा बोलने चलने और काम करने का स्टाइल सीएसआई से बिल्कुल अलग है। सीएसआई हमेशा चुपके से जासूसों की तरह वार करते हैं, ना कि तुम्हारी तरह खुले सांड की तरह इधर उधर घुस जाए। और उसी वक्त वहां पर सैम का कॉल आ जाता है अपने पापा हॉब्स को, और वो जैसे ही अपने पापा से बात करने लगती है वहीं पर पीछे से हैटी अपना टाइम निकालकर वहां के पुलिस वालों को मारकर वहां से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन तभी हॉब्स की नज़र उस पर पड़ जाती है और वो उसे सच उगलवाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वहां पर पहुंच जाता है शॉ। अब ये दोनों ही एक दूसरे के साथ काम नहीं करना चाहते थे, इसलिए दोनों ही आपस में बहाने बनाने लगते हैं। कोई कहता है कि तेरी शक्ल बेकार है, कोई कहता है कि तेरे मुंह से गटर की बदबू आती है। उन सभी का आपस में झगड़ा चल ही रहा था, लेकिन तभी वहां पर ब्रिंगस्टन अपनी टीम को लेकर पहुंच जाता है। अब यहाँ पर सबसे खास बात यह है कि एटियन कॉर्पोरेशन जिनके ये सैनिक हैं, ये सैनिक कोई आम इंसान नहीं बल्कि ये है मेटा ह्यूमंस। इनके अंदर कुछ खास पावर्स हैं जो कि समय का तालमेल मिलाकर कुछ ऐसी गणित के साथ में लड़ते हैं कि सामने वाले का वार वो उससे पहले समझकर उस पर ही मुक्का मार देते हैं। और इन्हीं तेज चालाकियों के साथ में ये अब उन दोनों पर भारी पड़ने लगता है। लेकिन Hobbs & Shaw भी कहाँ पर कम थे, उनके पास में एक तेज रफ्तार मजराटी कार थी और उसकी मदद से बर्लिन के शहरों में घूमने लगते हैं। यहाँ पर एक सीन बहुत ही मस्त है जहाँ पर शॉ अपनी कार को एक बस के नीचे से निकालता है, वहीं पर उसका पीछा करते हुए ब्रिंगस्टन भी अपनी बाइक को काफी बारीकी से निकाल ही लेता है। और एक मोमेंट ऐसा आता है जब ये तीनों ब्रिंगस्टन को चकमा देकर वहां से निकल जाते हैं। जब ब्रिंगस्टन अपनी एटीएन कॉर्पोरेशन में पहुंचता है तो वहां के डायरेक्टर उस पर गुस्सा होते हैं और उसे कहते हैं कि आखिर तुमने इतना आसान काम हाथ से क्यों जाने दिया, हम चाहें तो तुम्हें अभी भी जान से मार सकते हैं, लेकिन मैं तुम्हें अभी जान से मारना नहीं चाहता। मेरे पास तुम्हारे लिए काम है। मैं चाहता हूं कि तुम उन दोनों को इस टीम के अंदर मिलाओ, Hobbs & Shaw, ये दोनों काफ़ी मेंटली और फिजिकली पावरफुल हैं। अगर ये दोनों एटीएन के साथ में काम करेंगे तो हमारी ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ सकती है। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है अब इन तीनों पर, जहां पर ये आपस में बातचीत कर रहे होते हैं कि आखिर इतने कम दिनों के अंदर हम हैटी के शरीर से इस वायरस को कैसे निकाल सकते हैं। और तभी उन्हें याद आता है कि इस वायरस को जिसने बनाया था उनका नाम था प्रोफेसर एनरिको, वो भी इस बर्लिन में ही घूम रहे हैं। तो वो चुपके से उनको किडनैप करके अपनी सीक्रेट लोकेशन पर ले आते हैं और उनसे कहते हैं कि आखिर इस वायरस को शरीर से कैसे निकाला जा सकता है। तो एंड्री को बताते हैं कि इसके दो तरीके, पहला आसान है, इसे जान से मार दो और फिर जला देना। तो वो कहते हैं कि ये तो हम मानने नहीं वाले। दूसरा तरीका क्या है? तो प्रोफेसर बताते हैं कि दूसरा तरीका ये है कि इसका एक इंजेक्ट टूल है जो कि मॉस्को के एटीएन कॉर्पोरेशन में पड़ा है और वहाँ की सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है जिसे तुम अपनी ज़िंदगी में कभी पार नहीं कर सकते। इसलिए इसका पहला तरीका आसानी से जान से मार दो और ये फ्लेक कहीं नहीं फैलेगा। मगर ये तीनों कहाँ मानने वाले थे और इन तीनों ने दूसरा तरीका अपनाने का ट्राई किया और वहीं से शॉ अपनी एक सीक्रेट लोकेशन पर पहुंचता है और वहां पर इन्हें गाड़ियां और गन्स भी दिखाता है। और तभी वो हैटी, हॉब्स और साथ ही अपनी आइडेंटिटी भी चेंज कर लेता है ताकि वो यहाँ से मॉस्को के लिए निकल पाए। मगर प्लेन में भी ये दोनों अड़ियल आपस में चुप कहाँ रहने वाले थे और इन दोनों के बीच में अगेन फाइट हो जाती है। ना तो हॉब्स शॉ को पसंद करता था और ना ही शॉ हॉब्स को पसंद करता था। दोनों ही आपस में एक दूसरे की बुराई करने का मौका नहीं छोड़ रहे थे। वहीं प्लेन में इन्हें एक और इंसान मिलता है जिसका नाम होता है एयर मार्शल, और वो उनकी बातें सुनकर कहता है कि मुझे लगता है कि तुम लोग ज़रूर किसी मिशन पर होगे, क्योंकि ऐसी बातें तो कोई पुलिस फोर्स वाले लोग ही कर सकते हैं। बताओ मैं तुम्हारी किस प्रकार हेल्प कर सकता हूँ? तो वहाँ पर वो दोनों ही कहते हैं कि हमें तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। तो एयर मार्शल कहता है कि ज़रूरत पड़ने पर मैं एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर, यहाँ तक कि जेट भी तुम्हारी सेवा में खड़ा कर सकता हूँ। और इसी के साथ अब सीन शिफ्ट होता है ब्रिंगस्टन पर। अब यहाँ पर मैं आपको इस कहानी का थोड़ा सा प्लॉट एक्सप्लेन कर देता हूँ। बेसिकली सीन ये है कि एटियन कॉर्पोरेशन वैज्ञानिक तौर पर काफ़ी बड़ी कंपनी है जो कि एक ऐसा बायोमैकेनिकल हथियार बनाना चाहती है जिसकी मदद से इस दुनिया में सिर्फ ताकतवर लोग ही जिंदा रहें। जिन लोगों को दवाइयों की जरूरत पड़ती है, जो लोग काफ़ी कमज़ोर हैं, अगर ये एटियन कॉर्पोरेशन इस फ्लेक को फैला दे तो वो सारे लोग जान से मर जाएंगे, मगर जो बचे हुए लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा ताकतवर हो जाएंगे। और ब्रिंगस्टन का यही काम था कि वो प्रोफेसर की मदद से उस पूरे बायोमैकेनिकल वायरस को रीप्रोग्राम कर दे। वहीं अब शॉ जानता था कि ये काम बिना गन्स के नहीं हो सकता और साथ ही ब्रिंगस्टन तक कैसे पहुंचा जाना है वो भी ये काम नहीं जानता था, इसलिए वो यहाँ पर अपनी गर्लफ्रेंड का इस्तेमाल करता है जिसका नाम होता है ईजा गोंजेला। वो भी एक काफी बड़ी माफिया की डॉन होती है और बल्कि उसका काम तो खुद माफिया को लूटने का था। नॉर्मल इंसानों को चोर लूटते हैं, चोरों को माफिया लूटते हैं और ये बंदी खुद माफिया को लूटा करती थी। और फाइनली तीनों मिलकर ये प्लान बनाते हैं कि अगर हम खुद से हैटी को ब्रिंगस्टन के हवाले कर दें तो वो अपने वायरस को पाने के लिए उसके शरीर में से उस वायरस को निकाल देगा और उसी मोमेंट पर हम उसे वो वायरस चुरा लेंगे जिससे कि वो इस दुनिया में फैलेगा भी नहीं और साथ ही हैटी की जान भी बच जाएगी। और इसी प्लान के चलते अब वो फाइनली हैटी को ब्रिंगस्टन के हवाले कर देते हैं। वहीं पर अगले दिन अब Hobbs & Shaw एक जेट प्लेन की मदद से सीधा मॉस्को में उनकी लोकेशन पर पहुंच जाते हैं और फिर होती है मार कुटाई शुरू, जहां पर एक दरवाजे के बायोमेट्रिक डिजाइन को खोलने के लिए वो काफी सारे लोगों को पेल देते हैं। मगर आगे राजा जी ऑलरेडी उनकी बारात लेकर तैयार थे, यानी कि ब्रिंगस्टन के सारे के सारे सिक्योरिटी गार्ड्स उनके इंतजार में पहले ही बंदूकें लेकर खड़े थे और वो जब वहां पर पहुंचते हैं तो उन्हें बंदी बना लिया जाता है। बंदी बना लेने के बाद में उन दोनों को ही इलेक्ट्रिक शॉक से बांध दिया जाता है और वहां पे ब्रिंगस्टन कहता है कि इस इलेक्ट्रिक शॉक की तीन वेव्स तुम्हें जान से मार सकती है, मगर तुम दोनों ही काफी हट्टे कट्टे हो, इसलिए मुझे लगता है कि चार काफी होगी। तभी वहां पर हॉब्स कह देता है कि बेटा हम तो पांच आसानी से झेल जाएं, और उसी मोमेंट पर वो उन्हें एक झटका दे देता है। झटके से उनकी तो फटके पांच हो जाती है। वहीं दूसरी ओर अब लैब के अंदर हैटी अपना हाथ से लॉक खोल लेती है और अब उनकी मदद करने के लिए तैयार हो जाती है। उनके पास में एक स्ट्रेटजी थी जिसका नाम था मिक जैगर स्ट्रेटजी, जिसकी मदद से ध्यान कोई और बटाएगा और काम कोई और कर डालेगा। और इसी स्ट्रेटजी के साथ में वो तीनों वहां से भाग निकलते हैं। उनके पास में काफी मस्त ट्रक्स, गाड़ियां और साथ ही काफी हाई टेक्नोलॉजी वाले गैजेट्स थे जिनके अंदर एक चिप इस्तेमाल करी जाती थी और उसी चिप की मदद से ही गन्स चलाई जाती थी। यानी कि अगर गन का एक्सेस होगा तो ही वो गन चलेगी और अगर वो डिनाई हो जाएगी तो गन नहीं चल पाएगी। काफी लंबी चलने वाली एक कार चेजिंग के बाद में वो तीनों अपनी जान बचाते हुए वहां से भागने की कोशिश करते हैं। तभी उनके पीछे काफी सारे ड्रोन्स लग जाते हैं, लेकिन Hobbs & Shaw कहां पर मानने वाले थे और वो अपनी चालाकी के साथ में उन ड्रोन्स को हराते हुए वहां से आगे निकल जाते हैं। मगर तभी उनका रास्ता रोक लेता है ब्रिंगस्टन और फिर गाड़ी समझा दी जाती है हैटी को और बाद में Hobbs & Shaw अब मिलकर ब्रिंगस्टन का सामना करने लगते हैं। लेकिन ब्रिंगस्टन तो एक मेटा ह्यूमन था तो उसे संभालना इन दोनों की बस की बात कहाँ थी और वो उससे जस्ट हारने वाले थे। मगर तभी एक बड़ा सा ब्रिज उनके ट्रक पर आकर गिरता है और वो तीनों वहां से बचकर निकल जाते हैं। अब इस वक्त तक इनके पास में सिर्फ दो दिन ही बचे होते हैं। इन दो दिनों में ही उन्हें उसके शरीर से वो वायरस निकालना था और अगर ऐसा नहीं होता तो वो वायरस हैटी की जान ले लेता। तब वहां पर हॉब्स कहता है कि एक मेरा भाई है जिसका नाम है जोना, वो रहता है मेरे टापू पर जिसका नाम है समाओ टापू। अगर हम वहां पर जाएं तो वो इस मशीन को वापस से रिपेयर कर सकता है जो कि अभी टूट गई है और इस मशीन के साथ में हम हैटी के शरीर में जो वायरस घुसा है उसे निकाल सकते हैं। और फाइनली वो तीनों पहुंच जाते हैं समाओ नाम के टापू पर, जहां पर हॉब्स अपने भाई से मिलता है। पहले तो उसका भाई उसे मुक्का मार देता है और उसे कहता है कि आखिर इतने साल तक तुम कहां पर थे, तुम्हें तुम्हारे भाइयों की कोई फिक्र नहीं। लेकिन वहीं पर उन दोनों की मॉम सफीना आ जाती है और वो उन्हें लड़ाई करने से रोकती है और साथ ही कहती है कि तुम दोनों भाई हो, तुम दोनों को हमेशा एक साथ रहना चाहिए। अगर हॉब्स इतने सालों बाद यहाँ पर आया तो उसे ज़रूर किसी चीज़ की मदद चाहिए होगी, इसीलिए तो वो यहाँ पर तुम्हारे पास में है। अब चुपचाप बिना लड़ाई करे उसकी बात सुनो और उसे जो चाहिए उसे वो दे दो। तब वहाँ पर हॉब्स उसे सारा प्लान बताता है कि कुछ टाइम पहले एक ऐसा वायरस था जिसे कि स्नोफ्लेक कहा जाता था उसको बचाने के लिए हैटी ने उसे अपने शरीर में डाल लिया। अगर वो गलत हाथों में पड़ जाता तो एटीएन कॉर्पोरेशन के लोग उस वायरस के साथ में इस पूरी दुनिया को तबाह कर देते। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम अपने तेज दिमाग के साथ में इस मशीन को वापस रिपेयर करो ताकि हम इससे वायरस निकाल पाए। और साथ ही मुझे कुछ तगड़े लोगों की जरूरत है, क्योंकि इसको लेने के लिए एटीएन कॉर्पोरेशन के आदमी बस यहाँ पर आते ही होंगे, इसलिए मुझे एक शानदार टीम तैयार करनी है। और वहीं पर समाओ टापू के सारे उसके दोस्त अब उसके साथ मिलकर काम करना शुरू कर देते हैं। और फाइनली रात को अब जॉनो ने वो डिवाइस कंप्लीट कर ही दिया था जो कि अब हैटी के शरीर से वो वायरस निकाल सकता था। अब वो उस मशीन को ऑन कर देते हैं, लेकिन तब तक इस सारी बात की जानकारी ब्रिंगस्टन और एटीएन कॉर्पोरेशन को चल चुकी थी, इसीलिए वो सब भी अब समाओ टापू पर पहुंच चुके थे। लेकिन अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि इन सभी की गन्स में एक चिप लगा करती थी, उस चिप की मदद से उन्हें एक्सेस मिलता था या फिर एक्सेस डिनाई हो जाया करता था। और उसी चीज को हैटी ने हैक कर लिया था एक ग्लव की मदद से, जो कि उसने एटीएन कॉर्पोरेशन से चुराया था। इस ग्लव्स की मदद से उसे पूरे छह मिनट मिलते हैं, जिससे कि छह मिनट तक वो कोई भी लोग अपनी गोलियां नहीं चला पाते। और इन्हीं छह मिनटों का सहारा लेते हैं Hobbs & Shaw, जो कि उनकी टीम के वहां पर आते ही वहां पर एक बहुत ही बड़ा आग का घेरा बना देते हैं। और फिर शुरू होती है इस मूवी की सबसे शानदार मार कुटाई, यानी कह सकता हूँ एक शानदार फाइटिंग बैटल, जो कि अगले दिन सुबह तक चलता है। वहीं पर अब ब्रिंगस्टन अपनी पूरी पावर को दिखाता हुआ उन सभी को मारने लगता है। और जब उसे पता लगता है कि सारी गन्स के एक्सेस डिनाई है तो वो अपने हेलीकॉप्टर्स का सहारा लेता है। लेकिन Hobbs & Shaw ने उसका भी इंतजाम कर रखा था। जब वहां पर हेलीकॉप्टर आता है तो वहीं पर समाओ की उसकी पूरी टीम हेलीकॉप्टर को एक केबल की मदद से रोक लेती है। एक तरफ तो ब्रिंगस्टन पूरी ताकत के साथ में उस हेलीकॉप्टर को हवा में उड़ाने की कोशिश करता है, वहीं पर Hobbs & Shaw समाओ के उसके सारे के सारे दोस्त अपनी गाड़ियों के नॉस खोल देते हैं, नॉस यानी कि नाइट्रिक ऑक्साइड सिस्टम, और उसकी मदद से उस हेलीकॉप्टर को जमीन पर गिराने की कोशिश करते हैं। और फाइनली एक ऐसा मोमेंट आता है जहां पर उनका हेलीकॉप्टर टकराकर टापू के नीचे एक जगह पर गिर जाता है। उसके बाद में सभी जने काफी ज्यादा घायल हो चुके थे, लेकिन मेटा ह्यूमन यानी कि ब्रिंगस्टन पर तो उसका क्या ही असर होना था। और फिर अगेन शुरुआत होती है एक बहुत ही तगड़ी फाइट की हॉब्स, शॉ एंड ब्रिंगस्टन के बीच में। सबसे पहले तो ब्रिंगस्टन उन दोनों को खूब मारता है, खूब पीटता है। तब वो दोनों सोचते हैं कि अगर हमने इस तरीके से इससे लड़ाई करी तो हम कभी नहीं जीत पाएंगे, इससे अगर जीतना है तो चालाकी का यूज़ करना पड़ेगा। एक मुक्का मैं खाऊंगा ताकि तुम्हें उसे मारने का मौका मिले, फिर एक मुक्का तुम खाना ताकि मैं उसे मार पाऊँ। और ऐसा करते करते अब वो फाइनली ब्रिंगस्टन को काफ़ी ज़्यादा निढाल कर चुके थे। और एक मोमेंट ऐसा आता है जब वो पूरी तरीके से उसे हरा चुके थे। वहीं पर अब एटीएन कॉर्पोरेशन ये नहीं चाहती थी कि इसकी जानकारी उन दोनों को मिले, इसलिए वो अपने हाथों से ही ब्रिंगस्टन को शट डाउन कर देती है। और इसी के साथ दुनिया में आने वाला एक बहुत ही बड़ा खतरा टल जाता है, जहां पर अब हैटी के हाथ से वो वायरस भी निकल चुका होता है। और ये मूवी यहीं पर ख़त्म होती है। वहीं पर इस मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन्स में हमें दिखाई जाती है इन दोनों की ही फैमिली, जहां पर अब हॉब्स ने अपनी बेटी सैम को अपनी मां सफीना से मिलवाया होता है, वहीं पर अब शॉ ने अपनी मां क्वीनी को अपनी बहन हैटी से मिलवाया होता है। और इसी के साथ ये शानदार मूवी यहीं पर खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे लाइक और comment करके ज़रूर बताइएगा। और अगर पहली बार इस चैनल पर आए तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब भी कीजिएगा। वहीं पर जाने से पहले आप सभी के लिए एक छोटी सी गुड न्यूज़ और है। मेरी सिस्टर Pratiksha Nagar ने अपना एक और चैनल स्टार्ट कर लिया है जिस पर वो कम्प्लीटली एनिमेटेड से रिलेटेड मूवीज को एक्सप्लेन करती है। अगर आप या आपके परिवार में से किसी को भी एनिमेटेड मूवीज का शौक है तो आप सभी वो सारी एनिमेटेड मूवीज उसके चैनल पर जाकर एंजॉय कर सकते हैं। उसके चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद में मेरे कुछ न्यू प्लान्स हैं जो कि आने वाले टाइम में एग्जीक्यूट होने वाले हैं। And thanks again guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।